Hey my beautiful souls, स्वागत है आप सभी का मेरे चैनल पर। आज मैं फिर से हाजिर हूँ आप सभी के लिए टैरो कार्ड्स रीडिंग के साथ। और इस रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर की अभी की क्या फीलिंग्स हैं, अभी उनकी क्या फीलिंग्स हैं आपके लिए। तो शुरू करते हैं हम रीडिंग को। और ये एक कलेक्टिव रीडिंग है फ्रेंड्स, generalreading है, तो हो सकता है कि कुछ बातें कुछ व्यूअर्स के साथ रेजोनेट ना करें। जितना पार्ट आपसे रेजोनेट करे उतना रखिएगा और बाकी को जाने दीजिएगा। और फ्रेंड्स, एक और मैं डिस्क्लेमर आपको देना चाहती हूँ कि मेरे कमेंट सेक्शन में कुछ लोग अपना ऐड दे रहे हैं, गुरुजी के नाम से नंबर्स डाल रहे हैं कि गुरुजी ने उनके प्यार से मिलवा दिया है, इस तरीके से मैसेज लिख रहे हैं। तो प्लीज़ आप लोग अवेयर रहिएगा, ये नंबर्स मेरे नहीं हैं और ये जो भी फेक पीपल्स हैं ये बस आपको गुमराह करने की कोशिश कर रहे हैं। ये आपसे आपकी इन्फॉर्मेशन लेंगे, जानकारी लेंगे और उसके बाद आपसे एक अच्छा खासा अमाउंट लिया जाएगा कि आपके लिए रिचुअल्स करा रहे हैं, आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करने के लिए पूजा पाठ करा रहे हैं, उसके लिए आप इतना इतना पेमेंट कीजिएगा। तो प्लीज़ आप लोग अवेयर रहिएगा, ऐसे किसी भी पर्सन को अपना नंबर मत दीजिएगा, अपनी कोई भी पर्सनल इन्फॉर्मेशन मत दीजिएगा। मेरा नंबर सिर्फ मेरे अबाउट सेक्शन में मिलेगा आपको, मेरे चैनल के अबाउट सेक्शन में। और आप लोग अगर पर्सनल रीडिंग कराना चाहें तो मुझे वहाँ से व्हाट्सअप कर सकते हैं, लेकिन ये जो नीचे ऐड दिए जा रहे हैं ये मेरे नंबर्स नहीं हैं, तो प्लीज़ अवेयर रहिएगा आप लोग। और फ्रेंड्स, शुरू करते हैं रीडिंग को। तो यहाँ पर मैंने दो पाइल रखी हुई हैं और रीडिंग का टॉपिक है कि आपके पार्टनर की अभी की क्या एनर्जी है, अभी आज की उनकी आपके लिए क्या एनर्जीज हैं, क्या उनकी फीलिंग्स हैं। यहाँ पर ये है rose quartz, love magnet, love crystal. अगर आपको ये वाला क्रिस्टल पसंद आ रहा है, रोज क्वार्ट्स टावर पसंद आ रहा है, तो आप इस वाली डेक को चुन सकती हैं। और अगर आपको ब्लैक टर्मलिन पसंद आ रहा है तो आप ये वाला डेक चुन सकती हैं। तो आप इंट्यूटिवली कोई भी डेक चुन सकती हैं और उसके बाद चेक करते हैं कि आपके पार्टनर्स की आपके लिए क्या एनर्जीज हैं। Thank you. Welcome pile one. तो हमारे व्यूअर्स ने रोज क्वार्ट्स को चुना है, उनके लिए क्या मैसेज निकल कर आ रहा है, क्या फीलिंग्स हैं उनके पर्सन की उनके लिए, देखते हैं, चेक करते हैं। और रोज क्वार्ट्ज एक लव क्रिस्टल है। अगर आपकी लव लाइफ में प्रॉब्लम्स हैं, आपके रिलेशनशिप दूसरों से ख़राब हैं, तो आप रोज क्वार्ट्ज से बना हुआ ब्रेसलेट पहन सकते हैं, इसका बना हुआ पेंडेंट ले सकते हैं और चाहें तो आप इसे रॉ फॉर्म में भी अपने पास रख सकते हैं। इससे आपके रिलेशनशिप में सुधार आएगा और इसकी पॉजिटिव एनर्जी से आप पीसफुल महसूस करेंगे। तो शुरू करते हैं रीडिंग को, देखते हैं आपके पार्टनर की आपके लिए आज की क्या फीलिंग है। पहला कार्ड निकल कर आया है the star, major arcana, hope. उनके दिल में होप है आपके लिए कि आप उनको मिलोगी मिलोगी। माय गुडनेस, नॉस्टैल्जिक फील कर रहे हैं, पुरानी यादें याद कर रहे हैं, आपको मिस कर रहे हैं और ये सोच रहे हैं कि कोई भी ऐसा नहीं है जो आपकी भरपाई कर सके, कोई भी नहीं है उनकी लाइफ में जो आपकी जगह ले सके। बहुत बहुत मिस कर रहे हैं आपको। कुछ व्यूअर्स के लिए तो शायद उनके पार्टनर उनके लिए रो रहे होंगे। दुनिया को दिखाने के लिए नहीं, लेकिन अंदर अंदर सब रोते हैं। फाइव ऑफ वॉन्ड्स, या तो उनकी लाइफ में केओस चल रहे हैं, प्रॉब्लम्स चल रही हैं, ड्रामे चल रहे हैं, या फिर आप दोनों का झगड़ा हुआ है, आप दोनों के बीच में कोई ना कोई बात ऐसी हुई है कि आप दोनों कांटेक्ट में नहीं हो। पहले मैं कार्ड्स लगा लेती हूँ, उसके बाद चेक करते हैं। तो कार्ड्स आपके लिए बहुत अच्छे निकल कर आए हैं, बहुत पॉजिटिव कार्ड हैं। Six of cups, king of cups, knight of cups. Okay, तो फ्रेंड्स सबसे पहला कार्ड है हमारा स्टार। जॉडियक साइन पहले बता देती हूँ यहाँ पर, water sign Cancer, Scorpio, Pisces, air sign Gemini, Libra, Aquarius, earth sign Taurus, Virgo, Capricorn.
यहाँ पर वाटर साइन और एयर साइन बहुत ज़्यादा है, fire sign Aries Leo Sagittarius. तो आपके पार्टनर को आपको लेकर बहुत ज़्यादा होप है। बेशक आप लोगों के बीच में कुछ प्रॉब्लम्स हुई हैं जिसकी वजह से आप दोनों दूर हैं। उन्होंने आपसे पास्ट में चीज़ें छुपाई हैं, मतलब उन्होंने उनकी फैमिली में जो भी परेशानियां रही हैं या वो जिन परेशानियों से दो चार होते रहे हैं वो बातें आपसे छिपाते रहे हैं। वो किसी भी प्रॉब्लम में थे लेकिन आपसे उन्होंने हमेशा छिपाया इस बात को। आपने उनको कॉल किया, उन्होंने कॉल नहीं रिसीव किया, आपने मैसेज किया, उन्होंने मैसेज नहीं आंसर किया। तो ये सब चीज़ें रही हैं कि वो आपसे बच के भागते रहे हैं। आप उनको स्टॉक करते रहे, आप उनको रन करते रहे, रनर और चेजर का गेम चलता रहा यहाँ पर। आप उनको सर्च करते रहे और वो आपसे बचते रहे, हमेशा वो आपसे बचकर भागे हैं। यही रीज़न है कि फिर आपने खुद को डिवाइन को सरेंडर कर दिया। जब आपने खुद को डिवाइन को सरेंडर कर दिया, सब ईश्वर पर छोड़ दिया, तो इनकी लाइफ में टावर मूवमेंट आया है। टावर मूवमेंट आया है और इनको एहसास हुआ है आपका, आपके जज्बातों का। इनको ये फील हुआ है कि आप इनके लिए क्या महसूस करती हो, आप इनको कितना चाहती हो, कितना प्यार करती हो। और यही कारण है कि अब ये एक नई शुरुआत करना चाहते हैं, न्यू बिगनिंग करना चाहते हैं आपके साथ। इन्होंने पास्ट में जो कुछ किया है उसके लिए इनको बड़ी शर्मिंदगी है। ये सोच रहे हैं कि किस तरीके से आपके पास आएँ, किस तरीके से आपको अप्रोच करें, किस तरीके से इस बात को, इस रिश्ते को आगे बढ़ाएं। इनको कोई रास्ता नहीं मिल रहा है। और ये आपके साथ बिताए हुए क्षण बहुत ज़्यादा मेस्मराइज कर रहे हैं, बहुत याद कर रहे हैं। अपने ही फेंके हुए पासों में फंस गए हैं। जो इन्होंने आपके साथ किया अब वो इनके साथ हो रहा है। Eight of eight of swords. इनको पता है कि ये चाहें तो दुनिया कुछ नहीं कर सकती, ये चाहें तो आपके लिए एक्शन ले सकते हैं, ये चाहें तो आप दोनों एक अच्छा जीवन बिता सकते हैं, लेकिन ये कहीं ना कहीं कुछ रूढ़िवादिता में अभी भी बंधे हुए हैं, सही डिसीजन नहीं ले पा रहे हैं। लोगों की काँव काँव इनको परेशान करती है, लोग क्या कह रहे हैं, समाज के लोग क्या कहेंगे, ये सब बातें इनके लिए मैटर करती हैं। इनको बड़ा डर है समाज का, दुनिया का। Wheel of fortune, two of cups. लेकिन समय पलटा है, समय पलटा है और इनको आपके जज्बातों का एहसास हुआ है, इनको आपकी जो सच्ची भावनाएं हैं उनका एहसास हुआ है, इनको समझ में आया है कि आप इनके लिए क्या हो।
ट्रू लव का कार्ड है ये। और देखिएगा फोर ऑफ वॉन्ड्स, मेरे लिए मेरे लिए फोर ऑफ वॉन्ड्स एक मैरिज का कार्ड है। मैं इसको हमेशा मैरिज के कार्ड के रूप में देखती हूँ। तो अब इनको आपकी असलियत का एहसास हो रहा है और ये ख्वाहिशमंद हैं कि ये आपसे शादी करेंगे। इन फ्यूचर ये आपको अपने साथ लेकर जाएंगे। देखिएगा इनको आपके प्यार का एहसास है और अब निकट फ्यूचर ये आपके बारे में गहराई से सोचेंगे और आपके लिए एक सॉलिड, एक स्ट्रॉन्ग एक्शन लेने वाले हैं। तो उनकी जो आज की एनर्जी है वो आपके लिए बहुत पॉजिटिव है, बहुत अच्छी है। समय का पहिया घूम रहा है और आपके फेवर में वर्क कर रहा है। सब आपके अकॉर्डिंग होगा। तो फ्रेंड्स, ये है पाइल वन वालों की रीडिंग। I hope reading आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please like, share, subscribe my channel. Thank you so much for watching. Welcome pile one. Sorry, pile one मैंने क्यों कहा don't know, लेकिन हो सकता है कि आप पाइल वन से भी अट्रैक्टेड हो। तो वेलकम पाइल टू। देखते हैं कि आपके पार्टनर की आपके लिए अभी की क्या फीलिंग्स हैं, क्या सोच रहे हैं वो आपके लिए। और ब्लैक टर्मलिन एक ऐसा क्रिस्टल है जो हमारे आसपास की निगेटिविटी को रिमूव करता है। ये अपने अंदर उन सारी निगेटिव फीलिंग्स को, सारे वातावरण की निगेटिविटी को अपने अंदर ऑब्जर्व कर लेता है और उसके बाद आपको इसको क्लींस करने की ज़रूरत पड़ती है। तो ये मोस्ट ऑफ जो काम में आता है वो है अपने आसपास के वातावरण की निगेटिविटी को दूर करने के लिए। ये बहुत बहुत बेनिफिशियल है। तो फ्रेंड्स, जिन्होंने भी ये ब्लैक टर्मलिन चुना है, देखते हैं कि आपके पार्टनर की आपके लिए अभी क्या फीलिंग्स हैं, क्या चल रहा है उनके दिल दिमाग में आपके लिए। Thank you, thank you God, thank you angels, thank you so much universe, thank you, thank you, thank you so much मेरे सभी ascended masters, thank you so much मेरे सभी spirit guides, thank you. Bottom of deck aloneness, तो फ्रेंड्स, सबसे पहला कार्ड है आइसोलेशन का। हो सकता है कि आपके पार्टनर ने खुद को आइसोलेट कर रखा हो, आपसे नो कांटेक्ट जोन में है, आपसे बात नहीं हो रही है, आपको नहीं पता चल रहा है कि उनकी लाइफ में क्या हो रहा है, किस तरीके से उनकी लाइफ में सिचुएशन बनी हुई है। और यहाँ पर नंबर थ्री है। नंबर थ्री माइंड, बॉडी और सोल को रिप्रेजेंट करता है। तो कहीं ना कहीं ये काफ़ी दुखी हैं, काफ़ी सोच विचार में हैं, कुछ ना कुछ ऐसा हुआ है लाइफ में कि रायते फैले पड़े हुए हैं, या फिर इनके अंदर ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है, कुछ चेंजेस हो रहे हैं, मेटामॉर्फोसिस की सिचुएशन में है ये, इनके अंदर बदलाव आ रहे हैं, अंदर से पुरानी शैडो सेल्फ बाहर जा रही है। सक्सेस, नंबर सिक्स वीनस का कार्ड है। हमारी लाइफ में वो सारी ब्लेसिंग्स हमको मिलती हैं, लग्जरियस लाइफ जीने को मिलती है, हैप्पी मोमेंट्स आते हैं। तो यहाँ पर आपके पार्टनर की लाइफ में निकट फ्यूचर बहुत बड़ी विक्ट्री मिलने वाली है, उनको एक सक्सेस मिलने वाली है। पास्ट लाइफ, और आप दोनों का जो कनेक्शन है वो पास्ट लाइफ का है। तो आपके लिए जो अभी उनकी फीलिंग्स है वो यही है कि अभी उनका शायद मेटामॉर्फोसिस चल रहा है, लेकिन ये जैसे ही कंप्लीट होगा चैप्टर वैसे ही उनको सक्सेस मिलेगी, और सक्सेस मिलेगी उसके बाद वो आपकी ओर मूव करेंगे, उनको आपकी कमी महसूस होगी, आपकी याद आएगी, उनको आपसे बात करने की बहुत बहुत इच्छा होगी, बहुत ज़्यादा आपके प्रति नॉस्टैल्जिक फील करेंगे, आपके साथ जो उन्होंने गलत किया है उसको सुधारने की कोशिश करेंगे और आपके लिए कोई ना कोई एक्शन लेंगे। यहाँ पर मुझे ये वाइब्स आ रही हैं कि वो अपने फ्रेंड सर्कल में ये बात कह देंगे कि वो आपके साथ लाइफ गुजारने की सोच रहे हैं, और धीरे-धीरे ये फिर वो अपनी फैमिली में भी अपने फैमिली मेम्बर्स से बोलेंगे। अपना जो डिसीजन है वो अपने फैमिली मेम्बर्स को सुनाने वाले हैं वो। स्ट्रेस, लाइफ में अभी तक उन्होंने बहुत ज़्यादा स्ट्रेस को झेला है, बहुत ज़्यादा लोगों के इशारों पर नाचे हैं, चाहे वो उनकी मदर रही हो, उनकी भाभी रही हो, उनकी बड़ी सिस्टर रही हो या फादर हो, अभी तक वो सभी के इशारों पर नाचते रहे हैं और नाचते नाचते पूरी तरह से थक चुके हैं। अब नहीं चाहते हैं कि वो दूसरों के इशारों पर नाचें और सिजोफ्रेनिया, अगर वो और ज़्यादा दूसरों के कहे में चलते रहे तो वो किसी न किसी मानसिक बीमारी से ग्रस्त हो जाएंगे, ऐसा भी वो सोच रहे हैं। तो बहुत जल्द वो अपने लिए एक्शन लेने वाले हैं, अपने लिए एक्शन लेंगे और उसके बाद वो ये डिक्लेयर कर देंगे कि वो आपके साथ लाइफ गुजारना चाहते हैं। देखिए यहाँ पर सप्रेशन, उन्होंने हमेशा अपनी फीलिंग्स को सप्रेस किया है, दबाया है। आपके प्रति उनके मन में जो भावनाएं थीं, जो प्रेम था, जो स्नेह था, उन्होंने हमेशा दबाया है। और इसके पीछे रीज़न रहा है उनका परिवार, उनकी फैमिली। और ये चीज़ वो अब बड़ी शिद्दत से सोच रहे हैं कि अब उनको इस भार से मुक्त होना है, ये जो कैद है इससे निकलना है। The source, ईश्वर से प्रे कर रहे हैं और ईश्वर से ही जुड़ रहे हैं। उनको पता है कि जो मिरेकल ईश्वर कर सकता है वो कोई भी नहीं कर सकता है, तो वो अपने भगवान पर उनको बड़ा ट्रस्ट है और ईश्वर पर भरोसा रखकर इस ओर बढ़ रहे हैं। हीलिंग, उनका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, उनका हार्ट चक्रा ओपन हो रहा है, बहुत ज़्यादा हीलिंग चल रही है उनकी, इसीलिए वो आइसोलेशन में हैं। देखिएगा उनका जो मेटामॉर्फोसिस टाइम चल रहा है, इस टाइम में व्यक्ति दुनिया से डिसकनेक्ट हो जाता है, उसके अंदर अंदर कुछ ना कुछ चेंजेस होते रहते हैं। इस वजह से वो लोगों से बात करने में कतराता है, अपने आप को आइसोलेट करके रखता है, एकांत में रहता है, क्योंकि उसके अंदर बहुत बड़ा चेंज आ रहा होता है। तो इनकी हीलिंग चल रही है अभी, आपके पार्टनर की हीलिंग हो रही है और ये नियर फ्यूचर अपने रिलेशनशिप पे वर्क करेंगे, ये हील करेंगे। जिस तरीके से अभी इनकी हीलिंग चल रही है, निकट फ्यूचर ये अपने रिलेशनशिप को हील करने के लिए कोई ना कोई ठोस कदम उठाने वाले हैं। प्लेफुलनेस, ये चाहते हैं आपके साथ ज़िंदगी को खुशनुमा जीना, ये चाहते हैं कि लाइफ में प्लेफुलनेस हो, जो स्ट्रेस, परेशानियां, एंग्जाइटी अभी तक ये फेस कर रहे थे, अब आगे फेस नहीं करना चाहते हैं, क्योंकि इनका जो ये मेटामॉर्फोसिस चल रहा है, इसके बाद इनको खुद भी अपने अंदर चेंज फील होगा, ये खुद भी किसी के दबाव में नहीं रह पाएंगे, ये खुद से फ्री होना चाहेंगे और इनको फ्रीडम चाहिए ही चाहिए है किसी भी तरीके से। ये इनके इन प्रकार हैं, इनको अपनी लाइफ में फ्रीडम चाहिए, अपनी लाइफ को प्लेफुलनेस के साथ, खुशियों के साथ जीना चाहते हैं और ये जी कर दिखाएंगे। और ये चाहते हैं कि जो आपके बिना ये अलोननेस फील कर रहे हैं इसको ये दूर कर सकें। इस पास्ट लाइफ रिश्ते को ये और स्ट्रॉन्ग करना चाहते हैं और ये स्ट्रॉन्ग करेंगे।
इनको ये एहसास होता है कि आप इनके सोलमेट हो, आप शायद पास्ट में भी इनको मिल चुके हो, आप पास्ट में भी इनके साथ रहे हो, क्योंकि इनको आपसे ये फीलिंग आती है कि आप दूर के नहीं हो। इनको ये लगता है कि ये आपको जानते हैं पहले से, जानते हैं या जानती हैं, आपकी मेल फीमेल दोनों हो सकती हैं। तो इनको ये फील आती है कि आप काफ़ी टाइम से एक दूसरे को जानते हो, हम पहले भी मिले हैं कहीं, इस तरीके की इनकी फीलिंग है। तो ये चाहते हैं कि ये आपके साथ खुशनुमा प्लेफुलनेस समय गुजारें। तो फ्रेंड्स, ये है उनकी आज की रीडिंग, उनकी आज की energy, current feelings. I hope reading आपसे रेजोनेट की हो, आपको पसंद आई हो। रीडिंग पसंद आए तो वीडियो को लाइक करिएगा, और अगर आप पहली बार मेरे चैनल पर हैं तो please like, share, subscribe my channel. Thank you so much अपना कीमती समय देने के लिए। Thank you so much for watching.